Top five keyboard shortcut key, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल शॉर्टकट की है, जिसके बारे में जानना ज़रूरी है, क्योंकि काफ़ी लोग नहीं जानते इस शॉर्टकट की के बारे में, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल शॉर्टकट की है। सिर्फ फाइव शॉर्टकट की है इस वीडियो में, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। तो वीडियो को पूरा देखना एंड तक। नंबर वन, अगर हमें न्यू फोल्डर बनाना हो इस कीबोर्ड की शॉर्टकट की से, तो इसके लिए हमें प्रेस करना होगा कंट्रोल बटन, ये रहा कंट्रोल शिफ्ट, और यहाँ देखने को मिलेगा एन बटन, हमें एक साथ प्रेस करना है कंट्रोल शिफ्ट और एन बटन। न्यू फोल्डर आ गया। अब इसका नाम टाइप करना है, हम कुछ भी इसका नाम टाइप कर देते हैं, टाइप कर दिया। देखिए तो हमारा जो न्यू फोल्डर है बनके तैयार है। तो इस तरह हम न्यू फोल्डर बना सकते हैं इस कीबोर्ड की शॉर्टकट की से। नंबर टू, अगर आपको अपने लैपटॉप को शट डाउन करना हो यानी बंद करना हो तो किस तरह कर सकते हैं इस कीबोर्ड की शॉर्टकट की से। तो इसके लिए हमें बटन देखने को मिलेगा, ये रहा ऑल्ट बटन, यहाँ देखने को मिलेगा एफ फोर बटन, हमें एक साथ प्रेस करना है। ऑल्ट के साथ जैसे ही एफ फोर बटन प्रेस करेंगे हम तो हमारे सामने ऑप्शन आ जाएगा शट डाउन का। हालांकि इस लैपटॉप में ये ऑप्शन नहीं आ रहा क्योंकि लैपटॉप लेनोवो का है, इसमें दूसरी की वर्क करती है जो कि मैं बताने वाला हूँ। तो आपको ऑल्ट के साथ एफ फोर बटन प्रेस करना है, कोई अदर लैपटॉप है आपके पास तो वहाँ ऑप्शन देखने को मिल जाएगा शट डाउन का। अगर लेनोवो का लैपटॉप है तो उसके लिए हमें प्रेस करना होगा ऑल्ट एफ एन और F four button, alt F N और एफ फोर बटन। जैसे हम प्रेस करेंगे ऑप्शन आ गया हमारे सामने, ये रहा शट डाउन का। तो यहाँ से ओके वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारा लैपटॉप यहाँ से ऑफ हो जाएगा यानी बंद हो जाएगा। नंबर थ्री, अगर आपको अपने लैपटॉप में टास्क मैनेजर ओपन करना हो तो इसके लिए शॉर्टकट की है ये रहा कंट्रोल बटन, कंट्रोल शिफ्ट और यहाँ देखने को मिलेगा स्किप की ई एस और सी बटन, हमें एक साथ प्रेस करना है। कंट्रोल शिफ्ट और ई एस सी बटन एक साथ प्रेस करना है, जिससे हमारा जो लैपटॉप है इसके अंदर टास्क मैनेजर ओपन हो जाएगा। नंबर फोर, अगर आपको रुपीस का सिंबल टाइप करना हो तो आप किस तरह टाइप कर सकते हैं, तो इसके लिए बटन देखने को मिलेगा, ये रहा, थोड़ा फोकस करता हूँ इस बटन पे, ऑल्ट बटन, ये रहा कंट्रोल बटन और यहाँ देखने को मिलेगा चार नंबर बटन जिसमें डॉलर का साइन बना हुआ है, हमें एक साथ प्रेस करना है ऑल्ट कंट्रोल बटन और ये चार नंबर बटन। जैसे हम प्रेस करेंगे तो रुपीस का सिंबल आ जाएगा। नंबर फाइव, अगर हमें डेस्कटॉप पर किसी पीडीएफ को या किसी वीडियो को या किसी इमेज को लाना हो, जैसे यहाँ पर मेरी फ़ोटो आ रखी है यहाँ पर, या किसी वीडियो को ला रखा है मैंने, तो यहाँ पर किस तरह हम ला सकते हैं डेस्कटॉप पर किसी फ़ोटो को, पीडीएफ को या किसी वीडियो को। तो इसके लिए क्या करना होगा, हमें दिस पीसी में जाना होगा।
एंड यहाँ से उस फोटो को या वीडियो को सिलेक्ट करना होगा। तो हम इस पर क्लिक करते हैं, हमारे पास एक वीडियो है एंड राइट क्लिक करना है, यहाँ से इसको कॉपी करना है। यहाँ से हमने इसको कॉपी कर लिया एंड यहाँ से अब हमें इस जगह लाना है डेस्कटॉप पर। तो क्या करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और यहाँ ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ये रहा पेस्ट। वहाँ से हमने कॉपी किया, यहाँ ला के हम क्या करेंगे, इसे पेस्ट कर देंगे। तो जो वीडियो यहाँ पर आ चुकी है। तो इस तरह आप किसी पीडीएफ या फोटो को भी ला सकते हैं।